साथ दिनों तक चीनी ना खाएं तो क्या होगा? ऐसे ही नई जानकारी के लिए हमारे Head The Rate Deep Cool Head The Rate चैनल को सब्सक्राइब करें वो मीठा देखते ही मुँ में पानी आने लगता है वो कहते हैं ना जी लल चाहे रहा न चाहे और जादता लोग रह भी नहीं पाते हैं वो दबा कर मीठा खाते हैं और हमारे भारत में तो छोटी से छोटी खोशियों के शुरुआत मिठाई के साथ ही होती है फिर चाहे किसी की नौकरी लगी हो या किसी की शादी तैव ही हो या आप किसी के घर खूमने जाएं सबसे पहले मूँ मीठा कराया जाता है लेकिन मित्रों क्या आपने कभी सोचा है कि अगर हम एक हपते तक चीनी ना खाएं तो हमारे शरीर पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा अगर नहीं सोचा तो कोई बात नहीं मित्रों आज की इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा वैसे क्या आप जानते हैं कि चीनी की लट बैसी ही होती है जैसी की शराब या सिगरिट की लेकिन अक्सर हम इसकी तरफ ध्यान नहीं देते और हमें पता भी नहीं चलता है कि हम एक दिन में कितनी चीनी का इस्तिमाल कर लेते हैं तो ऐसे में अगर हम एक हपते तक चीनी से बनी किसी भी तरह की चीज़ को खाना बंद करते हैं तो हमारे चरीर पर क्या होगा मित्रों चीनी चोड़ने के कुछ ही घंटों के बाद आप अपने दिमाग की तागत में बड़ोतरी महसूस करेंगे एक रिसर्च के अनुसार जो लोग चीनी का इस्तिमाल जादा करते हैं उन में सीखने और चीजों को याद रखने की चमता कम हो जाती है तो ऐसे में अगर आप किसी एकजाम की तैयारी कर रहे हैं तो फिर चीनी से बनी चीजों से दूरी ही बना लें यही बहतर होगा आपके लिए तो वहीं पर चीनी का इस्तिमाल वंद करने से आपके चेहरे की स्किन पिलो करने लगेगी और आप अपने आपको यंग महसूस करने लगेंगे इसके साथ ही रिसर्च में ये भी पाया गया कि जादा चीनी का सेवन करना कील मुहासों को बड़ाबा देता है तो वहीं चीनी का इस्तिमाल ना करने से आपका दिल भी स्वस्त रहता है क्योंकि उसका हार्ट रेट कम हो जाता है और आपका बलड प्रेशर भी नॉर्मल रहता है जिससे आपके दिल को कम महनत करनी पड़ती है मित्रो चीनी बंद करने से आपका मूड भी अच्छा रहता है लेकिन चीनी का इस्तिमाल तुरंत बंद करने से आप चड़ चड़े भी हो सकते हैं इसमें घबराने की बात बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि कुछ दिन के बाद आप खुद को फ्रेश महसूस करने लगेंगे और आपको सब कुछ पहले से अच्छा लगने लगेगा इसके साथ ही रिसर्च में ये भी पाया गया है कि जो लोग चीनी का इस्तिमाल नहीं करते उनको स्ट्रेस और डिप्रेशन जैसी बिमारी नहीं होती अगर आपको स्ट्रेस या डिप्रेशन जैसी प्रॉब्लम परिशान कर रही है तो आपको चीनी का सेवन कम या फिर बंद कर देना चाहिए मित्रों चीनी का कम इस्तिमाल करने से आप ऐक अच्छी नींद ले पाएंगे सोने और जागने की टाइमिंग भी अपने आप ठीक हो जाएगी साथ ही इसका इस्तिमाल ना करने से आपको डाइविटीज और कैंसर जैसी बिमारियां नहीं होंगी और आप एक अच्छी वा स्वस्त जिंदगी चीपाएंगे इसके साथ ही चीनी का कम इस्तिमाल करने से आपकी देखने की छमता में भी बड़ोतरी होगी जिनकी नजर कमजोर है उन्हें चीनी का कम इस्तिमाल करना चाहिए ऐसा करने से आप जल्द ही फरक महसूस करेंगे मित्रो इसके साथ ही मैं आपको बता दू कि मुटापा एक ऐसी बिमारी बन गया है जिससे हर कोई आज जूज रहा है तो वहीं अगर आप चीनी का इस्तिमाल एक हपते के लिए बंद कर देते हैं तो आप अपना आदा किलो तक बजन कम कर सकते हैं यानि एक महीने में आप दो किलो तक बजन कम कर सकते हैं इसके साथ ही चीनी का इस्तिमाल कम या ना करने पर आपको डॉक्टर के चक्कर भी कम लगाने पड़ेंगे तो मित्रोचीनी का कम इस्तिमाल करने से आपको ये सारे फाइदे हो सकते हैं अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइप करना, शेर करना और कमेंट करना ना भूले साथ जी साथ